जय हिंद दोस्तों, मैं ऋतिक राज स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fillupkiknowledge में। दोस्तों आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आईटीबीपी यानी कि Indo Tibetan border police force का जो फॉर्म निकला हुआ है चार सौ अंठावन पोस्ट पे ड्राइवर में, इसमें आप फोटो कैसे अपलोड कर पाएंगे। फोटो जो है वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो मैं पहले से ही ऑलरेडी फोटो अपलोड करके रखा हूँ। ये इसलिए अपलोड करके रखा हूँ ना, देखिए अगर यहाँ पे हम फोटो की बात करें तो आपको 30 से 100 केबी का जेपीजी फॉर्मेट में फोटो अपलोड करना है। आप यहाँ पे अगर देखिएगा तो हम आपको दिखा देते हैं। आप यहाँ पे देखिए जेपीजी फॉर्मेट में यहाँ पे बोल रखा है, पहले से आप देखिए इसको जेपीजी फॉर्मेट में बोल रखा है। और उसके बाद यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आप देखिएगा तो 30 से 100 केबी का फोटो होना चाहिए। और यहाँ पे अगर आप सिग्नेचर की बात करें तो जो सिग्नेचर अपलोड होगा ना वो होगा 15 से 30 केबी। यहाँ पे देखिए 15 से 30 केबी का सिग्नेचर अपलोड होगा और ये भी होगा जेपीजी फॉर्मेट में ही यहाँ पे होना चाहिए। आप देख सकते हैं ये भी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो इसको हम कैसे अपलोड किए हैं, अगर आप भी आईटीबीपी ट्रेड्समैन का सॉरी आईटीबीपी ड्राइवर का फॉर्म भर रहे हैं ना, तो आपको अगर फोटो अपलोड करने में समस्या आ रही है तो हम आपको विथ प्रूफ आपको अपलोड करके दिखाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है ना कि आपको अपने मोबाइल फोन में गूगल क्रोम ओपन करना है और क्रोम ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है रिसाइज इमेज। क्या सर्च करना है ना, यहाँ पे R E S I Z E resize image. अब यहाँ पे फिर लिखेंगे हम रिसाइज के बाद इमेज, इमेज लिखेंगे। उसके बाद ही हम मतलब इमेज लिखने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे। अब जैसे ही हम रिसाइज इमेज लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप देखिएगा तो यहाँ पे आपसे बोलेगा, आपको बोलेगा कि W W dot reduce image dot com, आप इसको देखिए और इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं तो इसके ऊपर हम पहला वेबसाइट जो है इसके ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे हम सबसे पहले आपको आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे जो टाइमिंग है वो अभी चार बज के बत्तीस मिनट हो रहा है। अब यहाँ पे देख लिए टाइम हम आपको इसलिए इसलिए दिखाया है ना कि आपको प्रूफ मिल सके कि हम कैसे फोटो कब रिसाइज कर रहे हैं। अब यहाँ पे इस वेबसाइट में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है। यहाँ पे देखिए do you image, यहाँ पे do your image here browse, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट इमेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम फाइल में आएंगे और फाइल में आने के बाद यहाँ पे हम सबसे पहले क्या है ना कि रिसेंट इमेज में आ जाते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा तो यहाँ पे मेरा जो इमेज है ये हम इस इमेज को हमको अपलोड करना है। ये इमेज जो है वो जेपीजी फॉर्मेट में तो है लेकिन डेढ़ सौ केबी का है और अपलोड करना है सौ केबी से कम का, तो हमको इसी इमेज को कम करना पड़ेगा। तो हम इसी पे क्लिक करते हैं और इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। आप यहाँ पे देखिएगा तो ये एक सौ 45 केबी का इमेज है, आप यहाँ पे देखिए। अब इसको हम यहाँ पे चलेंगे और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे जो रिसाइज इमेज का सेक्शन आपको दिख रहा है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप रिसाइज इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये 22 केबी का हो गया, यानी कि हमारा ये 150 केबी का था तो यहाँ पे 22 केबी का हो गया। अब मान लीजिए कि ये तो 30 केबी का अपलोड करना है, 30 केबी कम से कम, तो यहाँ पे जो क्वालिटी 90 दिख रहा है ना, इसको हम थोड़ा बढ़ाएंगे। यहाँ पे हम इसको कट करते हैं और कट करने के बाद हम इसको 96 करते हैं और 96 करने के बाद फिर से हम यहाँ पे रिसाइज इमेज पे क्लिक करेंगे। अब रिसाइज इमेज पे क्लिक करने के बाद देखिए मेरा जो इमेज हो गया वो सैंतीस केबी का हो गया, यानी कि अपलोड लायक तो हो गया, लेकिन हम क्वालिटी थोड़ा और बढ़ा लेते हैं ताकि फोटो फ्रेश आए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि 96 को भी हम कट करेंगे और यहाँ पे हम 99 डालेंगे और 99 डालने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिए फिर से हम रिसाइज इमेज पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखिए चौंसठ केबी का हमारा हो गया, यानी कि अगर हम एक बार 100 करके देखते हैं कि जो क्वालिटी है ना ये 100 से अधिक नहीं होता है, तो हम एक बार यहाँ पे इसको कट करते हैं और कट करने के बाद यहाँ पे वन डबल जीरो हंड्रेड और यहाँ पे रिसाइज इमेज पे क्लिक करेंगे। 105 केबी का यहाँ पे आप देख सकते हैं हो गया है। तो हम इसको 99 पे ही रिसाइज करेंगे। ये मैं बार-बार इसलिए करके दिखा रहा हूँ ना ताकि अगर आपका अधिक हो रहा है तो आप इसको क्वालिटी कम करके कम कर सकते हैं, और अगर आपका जो है ना मतलब कम हो रहा है तो आप क्वालिटी बढ़ा के आप इसको क्या है ना कि इसको इमेज का मतलब साइज जो है वो बढ़ा सकते हैं यहाँ पे करके। और डाउनलोड इमेज पे हम क्लिक करेंगे। डाउनलोड इमेज पे क्लिक करने के बाद चार बज के चौंतीस मिनट पे आप देख सकते हैं यहाँ पे चार बज के चौंतीस मिनट पे मेरा जो इमेज है वो डाउनलोड हुआ है। तो हम यहाँ पे फिर से आईटीबीपी के रिक्रूटमेंट पे आएंगे, चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, फाइल में आएंगे और रिसेंट में देख सकते हैं आप मेरा चार बज के चौंतीस मिनट पे हम इस इमेज को पैंसठ दशमलव पाँच आठ के बी में रिसाइज किए थे। हम इसके ऊपर क्या है ना कि यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद हमारा जो है फोटो अपलोड हो गया। मैं एक बार फिर से सिग्नेचर को भी हम रिसाइज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम फिर से इसी में आएंगे और इसी में आने के बाद हम यहाँ पे इसको कट करेंगे और कट करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट इमेज करेंगे। सिलेक्ट इमेज करने के बाद ये मेरा सिग्नेचर है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्वालिटी 99 है, resize करेंगे। resize करने के बाद ये चौंतीस केबी का हो गया। तो हमको जो ये सिग्नेचर चाहिए वो कितना केबी का चाहिए, तो 15 से 30 केबी का चाहिए। तो हम इसको 95 करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको कट करेंगे और कट करने के बाद 95 यानी कि 95 करके resize करेंगे। 95 करके resize करके डाउनलोड इमेज पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पे हम सिग्नेचर वाले सेक्शन में भी हम यहाँ पे आएंगे, चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। फाइल में आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं हम जो है यहाँ पे चार बज के छत्तीस मिनट पे हम उन्नीस दशमलव दो के बी का सिग्नेचर बनाए थे। इसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, हमारा ये भी अपलोड हो गया। यहाँ पे हम I agree करेंगे और I agree करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं पहले दोनों में सिग्नेचर है। मैंने जान से सिग्नेचर रखा हूँ ताकि आपको दिख सके कि हम कैसे अपलोड। फिर यहाँ पे हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे ना तो मेरा जो फोटो है ना वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए अभी दोनों में से सिग्नेचर था, आप यहाँ पे देखिए इसमें फोटो अपलोड हो गया और इसमें सिग्नेचर मैंने अपलोड कर दिया हूँ। तो I hope आपको इस वीडियो में पता चल गया कि आईटीबीपी ड्राइवर का जो चार सौ अंठावन पोस्ट फॉर्म निकला है उसमें आप फोटो और सिग्नेचर अपने मोबाइल फोन से resize करके कैसे भर सकते हैं फॉर्म को। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल FORM FILLUP की KNOWLEDGE।